नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava और मुद्दे की बात कार्यक्रम में आज हम बात करने वाले हैं। बहुत ही एक शॉकिंग न्यूज आ रही है China की तरफ से कि वहां के जो राष्ट्रपति हैं xi Jinping, उनको जो है हाउस अरेस्ट कर लिया गया है और वहां पर सेना का तख्ता पलट होने की संभावना है। अभी तक इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है, ना ही ये जो चाइनीज जर्नलिज्म है, मतलब वहां की पत्रकारिता के द्वारा भी इस चीज को कंफर्म नहीं किया गया है, लेकिन इसके बहुत सारे कयास लगाए जा रहे हैं। हम उन चीजों पर भी समझेंगे कि ऐसी खबर क्यों पूरे वर्ल्ड के मीडियाज में आ रही है कि xi Jinping को अरेस्ट किया गया है, तो उस चीज को समझते हैं। हाल ही में अभी आपने सुना था 15 और 16 सितंबर को एससीओ की समिट हुई थी, जो शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी गए थे। तो उसमें बताया जा रहा है कि इसका वैसे आधिकारिक पुष्टि कहीं पर भी नहीं है, लेकिन इसमें सबसे पहले अगर हम भारत की बात करें तो सुब्रमण्यम स्वामी के एक ट्वीट ने काफी जो है धमाल मचाया था। उन्होंने उस ट्वीट में कहा था कि भाई जब एससीओ की समिट में xi Jinping कहाँ गए थे, उज्बेकिस्तान के समरकंद में गए थे, तभी जो China की जो सीसीपी है, मतलब जिस पार्टी से बिलोंग करते हैं कौन, xi Jinping, जिसको चाइनीज जो हमारी पार्टी का नाम है चाइनीज Communist Party सीसीपी, उसके द्वारा इनको जो है जो पीएलए है People's Liberation Army, उसके पद से, मतलब उसके चीफ के पद से इनको हटा दिया गया था। तो ये भी कयास लगाए गए कि हटाने का क्या मतलब हो सकता है, और उसके बाद और भी कुछ ऐसे इंडिकेशंस मिले हैं जिनसे इस खबरों की पुष्टि हो रही है, तो उन पर भी नजर डालेंगे। तो मैंने जैसा बताया अभी हाल ही में एससीओ जो शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी क्या हुई, समिट हुई। कब हुई थी? 15-16 सितंबर को उज्बेकिस्तान के समरकंद में हुई थी। वहां पर कौन गए थे? xi Jinping भी गए थे। और xi Jinping के पीछे ये पूरा का पूरा एक सेना का जो तख्ता पलट जिसको कू कहा जाता है, उसकी प्लानिंग जो है ये कयास लगाए गए। इसका जो है एक ट्वीट भी आया था, सुब्रमण्यम स्वामी के इस ट्वीट पर थोड़ी नजर डालते हैं कि एक न्यू र्यूमर है, new rumour to be checked out. जो ये खबर थी उन्होंने कहा कि इसको चेकआउट करना चाहिए कि Xi Jinping is under house arrest in Beijing, कि बीजिंग के अंदर उनको हाउस अरेस्ट किया गया है। When uh, Xi Jinping was in Samarkand recently, the leaders of the Chinese Communist Party were supposed to have removed Xi Jinping from the party's in charge of army. तो जो China की आर्मी है, जिसको People's Liberation Army कहा जाता है, अभी तक ये उसके चीफ थे, लेकिन ये वैसे इसकी कहीं पर भी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है, ना सेना की तरफ से, ये सब कयास लगाए जा रहे हैं, तो हम उसी के हिसाब से यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो ये जो ट्वीट था इसमें भी यही बात की गई कि इनको जो है रिमूव कर दिया गया है पीपल्स जो आर्मी है PLA के आर्मी चीफ के तौर पर, and then house arrest followed, so goes the rumour. अब ये जो चीज थी, इन्होंने इस चीज को क्यों किया था, इन्होंने बाद में एक रीट्वीट भी किया था, क्योंकि China की जो एक ह्यूमन एक्टिविस्ट है जो अमेरिकन बेस्ड है, उनका भी एक ट्वीट आया था और अमेरिका के भी कई ऐसे कॉलमनिस्ट थे, उन्होंने भी इस चीज़ को कहीं ना कहीं ये बताया। एक वीडियो भी काफ़ी वायरल हुआ। इस वीडियो की अगर हम बात करें तो इस वीडियो में बताया गया कि अब PLA मिलिट्री व्हीकल्स, जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी के जो मिलिट्री व्हीकल्स हैं, वो बीजिंग की ओर बढ़ रहे हैं 22 सितंबर की ओर, starting from Hunli country near Beijing and ending in Zhongqing city, Hebei province, जो हेबई प्रोविंस है वहां पर। और ये 80 किलोमीटर का पूरा का पूरा एक मिलिट्री प्रोसेशन था। इस चीज को बताया जेनिफर जेंग ने। जेनिफर जेंग की बात करें तो ये एक अमेरिकन बेस्ड, अमेरिका में बेस्ड है, चाइनीज ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, वहां की मानव अधिकारों की रक्षा के लिए काफी कदम उठाती हैं। इन्होंने ये ट्वीट जब किया तो पूरे वर्ल्ड media में ये काफी ज्यादा चर्चाओं में विषय आ गया। साथ ही साथ जो ये गॉर्डन चैंग है, ये भी एक कॉलमनिस्ट हैं अमेरिका के, इन्होंने भी इस चीज को बोला कि the video of military vehicles moving to Beijing comes immediately after grounding of 59% of the flights in the country. और ये जो वीडियो आया है ये कब आया है? जब China के अंदर अंतर्राष्ट्रीय और जो हमारी घरेलू उड़ानें होती हैं उनको लगभग 60% कैंसिल कर दिया गया। वहां पे अभी बताया गया कि लगभग 5900 से ज्यादा फ्लाइट को कैंसिल कर दिया गया और बीजिंग की तरफ से आने वाली सारी फ्लाइट्स को कैंसिल किया गया। तो इसके बाद इस जो खबर को था और ज्यादा बल मिल गया। And the jailing of senior officials, क्योंकि अभी बहुत सारे जो सीनियर ऑफिशियल्स थे उनको भी जेल में डाला गया है। There is a lot of smoke which means there is fire somewhere inside the CCP, जो चाइनीज Communist Party है उसके अंदर भी बहुत सारा धुआं उठ रहा है, तो कुछ ना कुछ तो वाकई पक रहा है यहाँ पे। और China इज अनस्टेबल। अब यहाँ पर बात उठती है कि भाई China की पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी की। China जैसा देश जिसने अभी ताइवान का इशू होता है, चाहे हमारा डोकलाम इशू है, चाहे लद्दाख का इशू है, बार बार ये जो चीज़ें होती हैं ये China अपने फ्रंट पर कहीं ना कहीं एक्सपेंशन की जो थ्योरी है उस पर काम करता रहता है। तो ये जो खबर है ये काफ़ी जो है पूरे वर्ल्ड में, क्योंकि एक यूएस China वॉर जो टेक्निकल जो वॉर चल रहा है इनका, बहुत सारे मार्केट्स को लेकर इनकी लड़ाइयां हो रही हैं, तो यहाँ पर ये जो खबर है बहुत ज़्यादा पूरे वर्ल्ड के लिए जो है हो सकती है, क्योंकि xi Jinping का दौर वही रहा जब कोविड नाइन्टीन जैसी जो हमको महामारी भी देखने पड़ी, पैंडेमिक भी पूरा फेस करने पड़ा और बहुत सारे जगह पे छोटे-छोटे वॉर्स और एक्सपेंशन की जो चीज़ें थी, तो China की पॉलिटिकल जो इंस्टेबिलिटी है उसका सभी लोग फायदा उठाने की कोशिश करेंगे अगर ये खबर पुष्टि होती है। तो आगे और भी कयास लगाए जा रहे हैं। साथ साथ इनके ट्वीट्स पे तो बात हुई, और यहाँ पर जो एक मेन चीज जो मुद्दे से निकल कर आई वो यहाँ पर ये थी कि जो ये इनकी जो आर्मी है, जिसको क्या बताया मैंने, पीपल्स लिबरेशन आर्मी PLA, इसके अभी तक चीफ कौन थे? xi jinping थे। सबसे पहली जो सभी लोगों ने एक जो अंदाजा लगाया कि इसके ही आर्मी चीफ के तौर पर अब नहीं रहे वो, मतलब पीएलए का जो पद है वो किसी और को दे दिया गया है और आगे उनकी संभावना है कि वो अगले राष्ट्रपति हो सकते हैं। ये भी कुछ कुछ जगहों पर जो है कयास लगाए गए हैं, उनकी भी बात करेंगे। इसके अलावा जो पूरा का पूरा पीएलए है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी है, इसके तीनों ही तीनों जो अगर हम वायु सेना की बात करें, थल सेना की बात करें, नौसेना की बात करें, इन तीनों के ही चीफ अभी तक कौन थे? xi jinping थे, जिसके बारे में ये खबर है कि इनको हटा दिया गया है। साथ साथ अगर हम बात करें China के अंदर 9538 पूरे तौर पर फ्लाइट्स कैंसिल की गई हैं, जिसमें 59% फ्लाइट्स तो 59% फ्लाइट्स पूरी कैंसिल हो गई हैं। और जो बीजिंग्स की तरफ से सारी जगह से जो फ्लाइट्स आती हैं, चाहे डोमेस्टिक हो और चाहे इंटरनेशनल हो, इनको पूरी तरह से कैंसिल कर दिया गया है। तो बीजिंग में ही है कौन? xi jinping, तो उनको हाउस अरेस्ट भी किया गया है। तो ये जो एक चीज़ थी ये, क्योंकि कयास तो बहुत पहले से लगाए जाते कि भाई सेना का जो पूरा का पूरा जमावड़ा है वो बीजिंग की ओर क्यों बढ़ रहा है। साथ साथ ये जो समरकंद में जो मीटिंग हुई उसके बाद भी कई तरह की ऐसी संभावनाएं बताई गई कि भाई उनको हटा दिया गया है। लेकिन जब फ्लाइट कैंसिल की गई, क्योंकि फ्लाइट कैंसिल करना एक बहुत बड़ा स्टेप होता है, तो इसके बाद जो ये खबर काफ़ी ज़्यादा media में वायरल होने लगी। इसके अलावा ये कयास ये भी लगाए गए हैं कि ली कुआ मिंग जो है अगले जो है राष्ट्रपति का पद संभालेंगे और जो पीएलए के चीफ हैं वो भी ये बनकर आ जाएंगे। अब ये खबर कितनी सच निकलती है, क्या होती है, इसको तो आगे आने वाला समय ही बताएगा। बट इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को इंडिया के टर्म्स में भी, जियोपॉलिटिक्स में भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ से निकल कर आएंगी अगर ये खबर आगे सच होती है तो। तो देखते हैं इसके आगे क्या अपडेट्स आ सकता है। इसके अलावा कोई doubts and social media handle पे मुझसे पूछ सकते हैं। इस लेक्चर के पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर सकते हैं। होप ये लेक्चर आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। Thank you very much for watching this. Have a great day.